हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको Gents Collar के साथ designer kurti की स्टिचिंग बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। और दोस्तों बहुत ही सिंपल है इसको बनाना, तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और आप ये बनाना सीख जाएंगे। तो इसमें करना क्या होगा, तो सबसे पहले जो भी लेंथ आपको रखनी वो आप रख सकते हैं। वो सिंपल सिंपल सूट जैसे आपका कटिंग होता है। सिर्फ इसमें होता क्या है कि कुर्ते स्टाइल में होती है कुर्ती, तो आप अपनी जो फिटिंग है उसको थोड़ा सा लूज़ बनाएं। ये नहीं कि आप बिल्कुल फिटिंग में बनाएंगे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसा पसंद करते हैं। लेकिन यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, ये जो कमीज़ मैं बनाने जा रहा हूँ ये कॉलर वाली है, तो मैंने कॉलर के हिसाब से तीरा रखा है, लेंथ वगैरह बिल्कुल सेम एक जो नॉर्मल कमीज़ होती है उसी की तरह कटिंग कर लेना है। अब यहाँ पर काम क्या है, तो देखिए सबसे पहले हम बैक पल्ले को हटा देते हैं, इसका कुछ भी काम यहाँ पर नहीं है। हम लेंगे अपने फ्रंट पल्ले को। तो फ्रंट पल्ले को हम लेने के बाद सबसे पहले दोस्तों इसको बिल्कुल इक्वल मिला लेंगे एक एक जगह से, ठीक है। बिल्कुल भी आपका ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि आगे पीछे हो, क्योंकि हम इसे सेंटर में से कट करेंगे तो बिल्कुल इक्वल ये होना चाहिए। ये देखिए दोस्तों ये इक्वल हो चुका है हमारा। अब यहाँ पे ध्यान से देखें, सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों ये आपकी लंबाई तीन इंच का निशान लगा दिया हमने, ठीक है। थोड़ा चौक जो है डार्क में लगा देता हूँ, और ये तीन इंच का हमारे यहाँ ब्रॉड है, इसको हम यहाँ पे गोलाई दे देंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे गोलाई दे दी। गोलाई देने के बाद अब इसको दोस्तों हम गोलाई में कर लेंगे कटिंग। तो देखिए मैं इस तरीके से यहाँ पे कटिंग कर लेता हूँ। अब इसको कैंची की मदद से, देखिए कैंची की मदद से इसको इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में से दोस्तों कटिंग करूँगा नीचे तक। ये देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पे कटिंग करना है, हाथ रख के, ये बिल्कुल इक्वल होना चाहिए, ठीक है। ये हमने कटिंग कर लिया, आप देख सकते हैं ये हमारा पूरा सेंटर कटिंग हो चुका है। अब यहाँ पे हम इसको हटा देते हैं, ठीक है। अब उसके बाद लेते हैं बैक पल्ला। तो दोस्तों ये हमारा बैक पल्ला है, इसके अंदर हम यहाँ पर जो हमारा ये वाली साइड है इसकी दोस्तों, इसको जो है हल्का सा हम यहाँ पे छाटेंगे तकरीबन सवा इंच के आसपास, ठीक है। ये हमने सवा इंच का निशान लगा दिया। जो हमारी गोलाई है हम इसको ऐसे करके दोस्तों यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। ये इतना कटिंग करने के बाद इसको हम हटा देते हैं। अब दोस्तों हमें यहाँ पर लेनी है अपनी पट्टियाँ। तो ये हमारा फ्रंट वाला हिस्सा है जो हमने कटिंग किया था। ये देखिए दोस्तों पहले से पहले हमने यहाँ पे पट्टी पट्टी को कटिंग कर लिया, आप देख सकते हैं पट्टी हमने यहाँ पे कटिंग करी है। दोस्तों पट्टी की जो चौड़ाई है तकरीबन जो हमने कटिंग करी है वो हमने चार इंच करी है, लेकिन कितनी लगेगी वो हम जब बनाएंगे आपको दिखा देंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे जो पट्टी लगानी है वो पट्टी हमें लगानी है एक इंच की। अब आप ध्यान से यहाँ पे देखें और इसे समझें। तो यहाँ पे निशान वाला हिस्सा मैं लेके आपको अच्छी तरह समझाने की कोशिश करता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा ये हमारा निशान वाला हिस्सा है जहाँ पे हमने अभी आपको कटिंग करके दिखाया था ऊपर की साइड तीन इंच। अब यहाँ पे हमें करना क्या है, बहुत ही सिंपल है दोस्तों।
हमें यहाँ पर इसको ऐसे रखना है, ठीक है, याद रखें सीधा हिस्सा ऊपर आएगा, तो हमें इसको ऐसे रखना है, ठीक है। यहाँ पे रखने के बाद इसको एक बराबर नीचे तक रखेंगे और यहाँ पे तकरीबन आधे इंच के मार्जिन से दोस्तों, बिल्कुल आधे इंच के मार्जिन से हमें नीचे तक ये पट्टी को लगाना है, जितनी भी इसकी लंबाई आ रही है इस पट्टी को। तो ये देखिए पट्टी काफ़ी बड़ी है, तो थोड़ी सी पट्टी मैं कटिंग करके हटा देता हूँ, ठीक है। आपको यहाँ पर बिल्कुल लंबाई में से कट सिलाई लगाते हुए आना आधे इंच के मार्जिन से। और चलिए दोस्तों पहले हम सिलाई लगा लेते हैं, फिर हम आते हैं, और जब तक हमारी प्रेस भी गर्म हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने पट्टी को जैसे रखा था, सिंपल आधे इंच के मार्जिन से हमने यहाँ सिलाई लगा दी, ये हमारी पट्टी जुड़ चुकी है। अब हम इसको ऐसे करेंगे दोस्तों, और यहाँ पे ऐसे करने के बाद चाहे तो आप नाखून लगा लें, लेकिन मैं यहाँ पे प्रेस इस्तेमाल करूँगा। इसको ऐसे करके ना हमें यहाँ पे प्रेस लगानी है। तो देखिए हम इसको ऐसे ऐसे करके प्रेस लगा लेंगे। इससे क्या होगा ना, ये जो हिस्सा आपका जो उठ रहा है ये आराम से बैठ जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम पहले प्रेस लगा लेते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने पूरा ऊपर तक प्रेस कर लिया, आप देख सकते हैं कितना फिनिशिंग से बैठ चुका। अब यहाँ पर हम इसको, क्योंकि ये पट्टी एक बार आप फिनिशिंग से बना लोगे फिर कोई भी दिक्कत नहीं, नॉर्मल कमीज़ की तरह ही बनेगी, ठीक है। इसकी गेटअप आपको बाद में दिखेगी। अब यहाँ देखिए दोस्तों ये हमारी पट्टी थी, ये हमारी सिलाई है। अब यहाँ से हमें तकरीबन एक इंच के आसपास की पट्टी देनी है, तो हमें इसको ऐसे निशान लगा लेना है, ठीक है, एक एक इंच के नीचे के आसपास। और इसको हम ऐसे फोल्ड करके, ठीक है, आपको यहाँ पे प्रेस लगा लेनी है। या और सिंपल तरीका आपको मैं बताऊँ तो आप यहाँ पर इसको ऐसे फोल्ड करके भी फोल्ड कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे कपड़ा थोड़ा ज़्यादा है, चार इंच से आप यहाँ पे साढ़े तीन इंच ले लें। तो आधा आधा इंच की गैपिंग में मैं यहाँ पे पूरे कपड़े को जो है कटिंग कर लेता हूँ और फिर इसको फोल्ड कैसे करना है तो चलिए मशीन पे हम आपको ये बताते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारी पट्टी जो हमने प्रेस लगाई थी। अगर आप प्रेस से दिक्कत होती है आपको लगाने में तो यहाँ पे देखिए मैं निशान लगा रहा हूँ, क्योंकि मैरून कलर का डार्क है आपको ना दिखता हो। यहाँ से हम एक इंच की गैपिंग नाप लेते हैं पट्टी की, ये एक इंच की गैपिंग है, यहाँ पे हमारी पट्टी आ रही है। अब सिंपल एक बहुत आसान तरीका है दोस्तों, आप इसको पट्टी को देखिए यहाँ पर ऐसे रखेंगे, एक बार ऐसे फोल्ड कर लें, फिर दूसरी बार ऐसे फोल्ड करके सिलाई के ऊपर ऐसे रख लें इसको। रखने के बाद यहाँ पे अब लगाएंगे हम सिलाई। तो देखिए मैं यहाँ पे सिलाई लगा रहा हूँ ऐसे, और इसको आराम से दोस्तों आप सिंपल उतना ही फोल्ड करके इक्वल, ठीक है, ऐसे रखते रहें और इस पर सिलाई हम लगाते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों पट्टी तो हमारी वैसे ही पलट जाएगी। तो ये एक तरीका होता है, अगर आपको प्रेस से दिक्कत हो रही है तो आप इस तरीके से भी दोस्तों पट्टी को लगा सकते हैं। मेन हमें यहाँ पे पट्टी को लगाना है। तो चलिए दोस्तों इसी तरीके से आप पट्टी को पूरा लगा लीजिए। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने जो पट्टी की सिलाई लगाई थी फिर हमने यहाँ पे प्रेस कर लिया, आप देख सकते हैं बिल्कुल फिनिशिंग से नीचे तक हमने प्रेस कर दिया, पट्टी हमारी अच्छी तरह बैठ गई। दोस्तों ये करने के बाद हमें यहाँ पर जो ये मार्जिन है ऊपर का, हमें गोलाई में इसको ऐसे कटिंग कर लेना है। ये हमने कटिंग कर लिया। ऐसे हमें नीचे वाला हिस्सा जो हल्का फुल्का निकलता होगा इसको भी हम कटिंग कर लेंगे। अब दोस्तों जैसे हमने इस पट्टी को लगाया है सेम आप दूसरी तरफ वाले हिस्से पे भी इसी तरीके से पट्टी लगा लो।
तो ये देखिए यहाँ पर हमने दूसरे हिस्से पे पट्टी लगा के सेम इसी तरीके से कर लिया दोस्तों। यहाँ पे कटिंग कर लिया, नीचे हमने कटिंग कर लिया। अब यहाँ पे देखिए हमें सबसे पहले हमें लेना अपना गला कि सामने वाला गला कितना पहनता है, ठीक है। तो इतना पहने कि गला आराम से उसमें आ जाए। तो गला तकरीबन आएगा सात इंच वाले गले में। तो सात इंच मान लीजिए अगर किसी का गला है तो यहाँ पे हम साढ़े सात पे निशान लगाएंगे, लेकिन हम यहाँ पर आठ इंच पे निशान दोस्तों लगा लेते हैं। दोस्तों निशान लगाने से क्या होगा कि यहाँ पर आराम से सर उसका आ जाएगा जिसका भी आप बना रहे हैं साढ़े सात इंच के उसमें। तो यहाँ पे हमने एक निशान लगा लिया, आप देख सकते हैं निशान हमारा इस तरीके से लग जाएगा। फिर उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे। नीचे की तरफ में हमें तकरीबन इसको ऐसे करना है और तकरीबन यहाँ पर तेरह इंच का निशान लगाना है। दोस्तों इतना हिस्सा हमें कट के लिए छोड़ना है, यानी कि हम यहाँ पर ये कट के लिए हिस्सा छोड़ेंगे। लेकिन अब इसको लगाना कैसे, इसे अच्छी तरह समझ लीजिए। तो हमने जो पहले पट्टी बनाई थी इसको हम ऐसे रखेंगे, ध्यान से देखें, इसको हमें ऐसे रखना है। दूसरे वाले हिस्से को दोस्तों इसके ऊपर ऐसे पट्टी चढ़ा के रखनी है। ये हमने पट्टी चढ़ा दी, आप देखें ऐसे करके, और इसको इक्वल ऐसे लेके जाना ऊपर तक, और लेके जाने का ये मिल के आना चाहिए दोस्तों। देखिए यहाँ पर आपको मैं पास से दिखाता हूँ, ये हिस्सा आपका मिल के आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस चीज़ का खास तौर पर ध्यान रखें। जैसे गोलाई आपकी मिल के आ रही है, सेम आपका गला ऐसे मिल के आना चाहिए, और इसको एक बराबर ऐसे नीचे तक लेके जाएँ, किसी तरीके की कोई झोल ना पड़े। अब जैसे ये हिस्सा हो गया तो यहाँ पर हमें इस तरीके से दोस्तों निशान लगा लेना है। ये मैंने निशान यहाँ पे लगा लिया, ठीक है। अब ये जोड़ कैसे लगाना है, तो ये जो पट्टी आपकी उठ रही है ना, यहाँ पर हम इसको सिलाई को यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए मशीन पे आपको सिलाई लगा के मैं दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों इसको हम ऐसे रखेंगे इक्वल, ठीक है। चाहे तो आप यहाँ निशान भी लगा सकते हैं जब आप काउंटर पे निशान लगाएं। इसको ऐसे रखने के बाद अब इसको हम ऐसे लेके जाएंगे। सबसे पहले देखिए पट्टी बिल्कुल एक बराबर होनी चाहिए, ठीक है। पट्टी की जो सिलाई है ये दिखनी नहीं चाहिए, इसको ऐसे एक बराबर रखेंगे और यहाँ पे रखने के बाद इसको हम ऐसे घुमाएंगे। अब दोस्तों यहाँ करेंगे हम सिलाई। सिलाई करें तो एक चीज़ का ध्यान रखें, कोई कपड़ा मान लो कॉटन के अलावा कोई और कपड़े में आप बना रहे हो तो ये ऊपर नीचे फिसलना नहीं चाहिए, इक्वल दोस्तों आना चाहिए। अब यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे, सिलाई बिल्कुल सीधी लगनी चाहिए। तो पहले हम इसको हल्का सा पक्का करेंगे, सिलाई को करेंगे बारीक। अब इसको हम ऐसे घुमा लेंगे तो ये हिस्सा आपका देखिए सिलाई लग चुकी। अब इसको हम एक बराबर ऐसे रखेंगे और दोस्तों इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे, ये हिस्सा हमारा जुड़ता रहेगा, देखिए इस तरीके से। ये देखिए बहुत आराम से दोस्तों आप लगाएं इसे। अब ये जो आपने निशान लगाया था इस निशान को ऐसे मिला लें और याद रखें नीचे वाला हिस्सा भी आपका बिल्कुल इक्वल आना चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ पे देख लेता हूँ, देखिए बिल्कुल इक्वल है, क्योंकि ये इक्वल नहीं आएगा तो दोस्तों ये गेटअप नहीं बनेगी। तो इसको ऐसे करके पकड़ लें और दोस्तों सेम सिलाई नीचे लगाते हुए लेके आएंगे हम।
और जब यहाँ पर आ जाएंगे तो इसको एक बराबर ऐसे रखेंगे दोस्तों। देखिए ऐसे नहीं होना चाहिए, इसको एक बराबर ऐसे चढ़ा के रखना है। इसको हम ऐसे घुमाएंगे और यहाँ पे दोस्तों हम सिलाई लगाएंगे, यहाँ करेंगे पक्का और इसको हम उतार देंगे। तो ये देखिए दोस्तों इस तरीके से जो है हमारा ये हिस्सा जुड़ जाएगा। अभी आपको मैं धागे कटिंग करके दिखाता हूँ। ऊपर भी हम धागे को कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों बैक साइड से आप ध्यान से, ये हमारी बैक साइड है। ये देखिए इस तरीके से दोस्तों हमारी पट्टी एक के ऊपर एक चढ़ जाएगी। और नीचे की साइड में जब आप जाएंगे तो नीचे की साइड में भी दोस्तों हमारा ये वाला हिस्सा देखिए इस तरीके से जुड़ जाएगा, यानी कि कट भी ओपन हो गया और हमारा ये फिटिंग हो गई। अब देखिए दोस्तों जो हमारी फिटिंग के निशान है इसमें कोई भी फ़र्क नहीं आएगा, क्योंकि जो मैंने आपको बताया कि ऊपर की पट्टी एक इंच की रखनी है और आधा इंच के मार्जिन से आपको सिलाई लगानी है, तो इसमें आपकी सिलाई में कोई भी फ़र्क नहीं आएगा, जो आपकी फिटिंग थी वही आएगी। अब इसको बनाने के लिए हमें करना क्या है, तो हम अपना दोस्तों बैक पल्ला लेंगे और इसको स्टिच करने का तरीका बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों बैक पल्ले को ऐसे ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद फ्रंट वाला पल्ला लेंगे हम। फ्रंट पल्ले का जो ऊपर कंधी वाला हिस्सा है इसको हम ऐसे मिला के लगाएंगे सिलाई, इस तरीके से मिलाया और यहाँ पे आधा इंच के मार्जिन से हम सिलाई लगाएंगे और यहाँ पर इसको उतार देंगे। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी हम इसको आधा इंच के मार्जिन से पक्का करेंगे अब दोबारा दूसरी सिलाई में, और कंधी का पक्का करके इसको उतार देंगे। तो एक तरफ की कंधी हमारी इस तरीके से जुड़ जाएगी। अब जो यहाँ पे हिस्सा आप देख रहे हैं तो ये हल्का सा इसको ऐसे गोलाई कर दो, ठीक है, बिल्कुल ओके आ जाएगा। सेम आपको दूसरी तरफ की कंधी को भी इसी तरीके से जोड़ लेना है। तो देखिए हमने कंधी सेम इसी तरीके से जोड़ ली। अब इसको हम ऐसे पकड़ेंगे दोस्तों, ये देखिए ये हमारा बैक वाला हिस्सा हो गया आर्महोल का। इसी तरीके से दूसरी तरफ वाले आर्महोल को भी हम ऐसे पकड़ेंगे और जब इसको हम ऐसे करेंगे तो ये देखिए दोस्तों कमीज़ पूरी ऑटोमेटिक आराम से आपकी बैठ जाएगी। आप देखेंगे किसी भी तरीके का कोई मार्जिन छोटा या बड़ा नहीं पड़ेगा आपका, बिल्कुल इक्वल दोस्तों हमारा ये आ जाएगा। अब इसको हम ऐसे पकड़ के दोस्तों जो हमारी सिलाई है, जो निशान है हमारा सिलाई का, इसको हम ऐसे पक्का करेंगे और सेम दोस्तों आप इसको ऐसे पकड़ के इसी निशान पे फिटिंग की सिलाई लगा लें, जैसे ऐसे निशान लगाएं, ठीक है। अगर आप नापना चाहते हैं तो इंची टेप रख के आप नाप भी सकते हो, ठीक है, लेकिन ये कुर्ता थोड़ा लूज़ बनेगा इसलिए हमने इसे नहीं नापा। और इसको ऐसे करके दोस्तों लाएं, यहाँ हल्का पक्का करके ऊपर की साइड अब इसको घुमाएंगे और एक पैर के मार्जिन से दोस्तों एक्स्ट्रा सिलाई लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों ये एक्स्ट्रा सिलाई हमने लगाई है कि कहीं जल्दी में आप आ, आना जाना हो कहीं आपको, और मान लीजिए आपका कमीज़ टाइट हो तो आप एक्स्ट्रा सिलाई खोल के ठीक कर सकते हो। सेम दोस्तों आपको इसी तरीके से इधर भी आपको सिलाई लगानी है, फ़र्क कितना होगा इस सिलाई को हम नीचे से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए दोस्तों फिटिंग की सिलाइयाँ हमने यहाँ पे लगा ली हैं। फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद अब आपको एक तरफ का चाक फोल्ड करके मैं दिखा देता हूँ। तो ये हमारा चाक वाला हिस्सा है, इसको नीचे हमने कट लगा रखा है, इसको हम ऐसे पकड़ेंगे और चाक वाली साइड से हम इसको ऐसे करेंगे तो देखिए मार्जिन ऑटोमेटिक आ जाएगा। और यहाँ पे हम लगाएंगे सिलाई, क्योंकि कुर्ती स्टाइल में हम तुरपाई नहीं करेंगे, सिंपल एक सिलाई लगाएंगे। तो हम इसको ऐसे पकड़ के दोस्तों ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे एक सिलाई लगाएंगे पक्की।
और इतनी ही चौड़ी चाक को फोल्ड हमें करना है। तो देखिए दोस्तों इक्वल चाहें तो आप इसको एक बराबर फोल्ड करते रहें और सिलाई लगाते रहें ऊपर तक दोस्तों आपका बिल्कुल ओके बैठ जाएगा ये। तो देखिए हम इसको एक बराबर इसी तरीके से सिलाई लगाते रहेंगे। ये देखिए सिंपल हमने इतना ही फोल्ड करा और सिलाई हम लगा देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों चाक हमारा ऑटोमेटिक फोल्ड हो रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। इसको इसी तरीके से फोल्ड करते हुए दोस्तों सिलाई लगाते हुए आएंगे हम ऊपर और फिर इसको हम ऐसे घुमा लेंगे। घुमाने के बाद इधर वाले हिस्से को भी दोस्तों सेम वैसे ही फोल्ड करना है हमें और यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। अब नीचे की साइड में हमें उतना ही फोल्ड करना है, ठीक है। देखिए जितना हमें चौड़ा लेना है उतना ही फोल्ड करके ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो सिंपल एक ही सिलाई लगेगी यहाँ पर और उतना ही फोल्ड करते हुए दोस्तों नीचे तक हम पूरी सिलाई लगाएंगे। ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ पूरा ये इस तरीके से। ये देखिए नीचे आप कट देख सकते हैं। अब कट के बराबर दोस्तों मैं ऐसे रखना और इसको ऐसे फोल्ड कर देना। ये ऑटोमेटिक हमारा पूरा चाक फोल्ड हो चुका। हम यहाँ पे सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए हमारा चाक फोल्ड हो गया। यहाँ पे हम इसको कटिंग कर लेते हैं। अब ये वाले हिस्से को एक बराबर ऐसे मिलाएंगे, ठीक है। मिलाने के बाद यहाँ पर जो भी धागे वगैरह होते हैं हम इसको कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा जो है एक तरफ का चाक फोल्ड हो चुका, दूसरी तरफ भी सेम इसी तरीके से चाक फोल्ड कर लें आप। तो देखिए दोस्तों हमने चाक तो फोल्ड कर लिए, अब हमें करना है फ्रंट में फोल्ड घेरे को। तो देखिए यहाँ पे कट भी है, तो मैं आपको ये फोल्ड करके दिखा देता हूँ। वैसे तो नॉर्मल इसी तरीके से फोल्ड होगा, लेकिन आप देख लें एक बार, बिल्कुल उसी के बराबर दोस्तों आपको ऐसे फोल्ड करना होगा जितना चौड़ा चाक आपने फोल्ड किया था। और यहाँ पर हम इसको हल्का सा पक्का करेंगे और इसको एक बराबर ऐसे करके दोस्तों सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से आराम से सिलाई लगाएं, ठीक है, खींचना बिल्कुल भी नहीं है। और जैसे आपका ये कट आएगा इसे भी ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे। और अब यहाँ पे पक्का करके दोस्तों इसको उतारेंगे, धागे को कर लेंगे हम इस तरीके से कटिंग। अब दोस्तों ये हमारा कट है, तो इसको हम कट को एक बराबर ऐसे नापेंगे। ये देखिए दोस्तों हमें इसको नापना है, ये हमारा कट है दोस्तों। देखिए इसको हमने एक बराबर रखा, ठीक है, ऊपर से, और यहाँ पर हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे, क्योंकि कट को हम इसी तरीके से ही फोल्ड करेंगे जिससे कि छोटा बड़ा बिल्कुल भी ना हो कट। ये देखिए हमारा ये कट है, इसको हमने देखिए किसी तरह की झोल नहीं और यहाँ पे हमने इसको फोल्ड कर लिया। अब इसको हम ऐसे पकड़ के हटा देंगे और इसको अब एक बराबर मार्जिन जैसे हमने यहाँ पे फोल्ड किया था सेम ऐसे ही फोल्ड करना है और यहाँ लगानी है सिलाई। सिलाई लगाने के बाद अब इसको हम एक बराबर ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ सिलाई लगाएंगे। सेम यहाँ पर भी हम दोस्तों उतना ही फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने इसके फ्रंट घेरे को फोल्ड करके सिलाई लगा ली। अब बैक घेरे में क्या करना होगा आपको, जब आप इसको ऐसे पकड़ेंगे तो ये चाक आपका यहाँ पर आ गया, तो यहाँ पर हमें ऐसे निशान लगा लेना है, ठीक है, और हम इसी के बराबर से फोल्ड कर देंगे। सेम दूसरी तरफ भी ऐसे नाप लेंगे तो हमारा नीचे का पूरा घेरा फोल्ड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों बचेगी यहाँ पे हमारी बाजू, तो हम अपनी बाजू जैसे नॉर्मल कमीज में चढ़ाते हैं सेम इसमें भी हम बाजू को चढ़ा लेंगे। फिर पूरी ओवरलॉक करने के बाद एंड में हम आपको Gents collar लगाने का तरीका सिखाएंगे। तो देखिए दोस्तों पूरी कमीज़ यहाँ पे बन चुकी है। अब यहाँ पर हम इसको ऐसे पकड़ेंगे और पकड़ने के बाद ये होता है इसका हाला, ठीक है। इसको हम ऐसे पकड़ के दोस्तों सेंटर में कट लगा लेंगे। ये देखिए ऐसे कट लगाने के बाद अब इसको मैं दोस्तों नाप लेता हूँ। तो देखिए हम इसको यहाँ पर ऐसे हमने नापा, तो हमें इस तरीके से हमें नापना है। तो देखिए दोस्तों ये हमारा नौ इंच आ रहा है, लेकिन ये नौ इंच दोस्तों ज़्यादा है। तो मैं आपको एक राय दूंगा इसमें, जो हमने बैक में सवा इंच डाउन करके जो हमने कटिंग किया था ना, उसको हम आधा इंच ही डाउन करेंगे, यानी कि सवा इंच ना करके आधा इंच ही दोस्तों आप सीधा कटिंग कर लें, जो कंधे का मार्जिन होता है, क्योंकि हमारा हिस्सा बढ़ चुका है, क्योंकि हमारे यहाँ पे पट्टी भी बढ़ी है, तो ऐसी गलती दोस्तों हो जाती है, आपसे ना हो इसलिए मैं आपको पहले बता रहा हूँ। तो नौ इंच का है तो हम नौ इंच का यहाँ कॉलर कटिंग करेंगे। तो कॉलर कटिंग किस तरीके से होगा दोस्तों, इसके ऊपर डिटेल वीडियो तो मैंने बनाई हुई है, लेकिन मैं आपको यहाँ कटिंग भी दिखा रहा हूँ। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक पेस्टिंग लेंगे, ठीक है। आप पेस्टिंग कोई भी यूज़ कर सकते हैं जो आपको अच्छी लगे। इसको हम एक बराबर ऐसे फोल्ड करके, अब मैं यहाँ पर दोस्तों हल्की गर्म प्रेस लगा रहा हूँ, जिससे कि आपस में ये चिपकेगी थोड़ी देर के लिए, ठीक है, ऐसे करके, जिससे कि कॉलर कटने में मेरे को फिनिशिंग मिले। अब मैं इसको सबसे पहले देखिए दोस्तों इसको इस तरीके से ना निशान लगा लूँगा पेन का। ये देखिए मैं निशान लगा रहा हूँ ऐसे करके, ये निशान लगा लिया दोस्तों मैंने। ये थोड़ा यहाँ पे हल्का हल्का पेन का निशान इसे पूरा डार्क कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम नौ इंच का जो हाला नापा था तो उसका ऐसे करके हाफ में निशान लगा लेंगे ऐसे। अब दोस्तों यहाँ पर हम तकरीबन इसको सवा दो इंच का निशान लगाएंगे और यहाँ पर जो निशान लगाएंगे दोस्तों वो तकरीबन लगाएंगे पौने तीन इंच का, ऐसे निशान लगाएंगे। इसको हम हल्का सा, जैसे यहाँ पे हमने नौ इंच लिया तो इसको हम नौ से पौना इंच एक्स्ट्रा रख लेंगे या एक इंच, और उसी की सिलाई में यहाँ पे ऊपर तक आपको इतना तिरछा कर देना है और ऐसे निशान लगा लेना है। ये मैंने निशान लगा लिया। अब दोस्तों हमें लेनी है अपनी सेफ पट्टी है, हमारी सेफ पट्टी है। इसको हम देखिए ये निशान है, आपको दिखा देता हूँ मैं ऊपर से। इस निशान पे हमें ऐसे रखना है और ये सेफ पट्टी को हम इस निशान पे मिला लेंगे। देख सकते हैं हम, मिलाने के बाद दोस्तों हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे पेन की मदद से, और अब मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से हमारा निशान ये आ जाएगा। अब यहाँ पे हम दोस्तों कर लेंगे इसी पेन के निशान पे इसको कटिंग। तो देखिए मैं यहाँ पर इसको कटिंग कर रहा हूँ।
तो ऐसे आपको कटिंग करना है, फिर यहाँ पर आपको ये वाला हिस्सा कटिंग करना है। कटिंग करने के बाद इसी पेन के निशान पे दोस्तों आप कटिंग कर लें। लेडीज़ जो होता है कॉलर जेंट्स वाला, क्योंकि जेंट्स स्टाइल इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों, आपने शर्ट में देखा होगा जेंट्सों के इसी तरीके के कॉलर होते हैं, लेकिन लेडीज स्टाइल में इतना ही पतला दोस्तों काटा जाता है, ठीक है। इस तरीके से आप इसको कटिंग कर लें। अब इसके बाद दोस्तों अपने सेम कलर के कपड़े में आप इसको चिपका लें और चिपकाने के बाद ये कैसे बनाया जाएगा तो चलिए दोस्तों मशीन पे आपको बना के दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने कॉलर को नीचे की तरफ से फोल्ड कर लिया, कपड़े को एक पैर का सिलाई लगा ली हमने एक पैर के मार्जिन से, और जितना भी कपड़ा था फालतू कटिंग कर दिया। आप देख सकते हैं फिनिशिंग हो चुका है दोस्तों यहाँ पर। अब इसको एक कपड़े पे हमें ऐसे रखना है और यहाँ से तकरीबन इतना छोड़ के सिलाई लगाएंगे हम, पक्का करेंगे हल्का सा। जब नोक के पास आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों एक धागा लेना है, जैसे ये हमारा धागा है इसको हम ऐसे रखेंगे अंदर की तरफ, ठीक है, सुई के बराबर ऐसे करके फिर एक टॉप उठा के अंदर करेंगे, फिर इसको ऐसे कर लेंगे। देखिए धागा हमारा धा, उसमें सुई में फंस चुका है ये, ठीक है। इसको हम ऐसे गांठ लगा के अब इसको हम दोस्तों ऐसे घुमा देंगे अंदर की तरफ, ठीक है। अब इसको हम लगाएंगे सिलाई, और ये जो सिलाई होगी पेस्टिंग पे बिल्कुल भी नहीं लगनी चाहिए, पेस्टिंग से थोड़ी हटके ये सिलाई लगानी है आपको। ये देखिए इस तरीके से। और दोस्तों सेम इसी तरीके से धागा डाल के आप यहाँ पर पक्का करके इसको उतार लें। तो देखिए दोस्तों यहाँ से हमने एक एक पैर का मार्जिन कटिंग कर लिया, गोलाई में हमने कट लगा ली है इस तरीके से, ठीक है। अब इसको हम ऐसे पलटेंगे तो यहाँ पे जो धागा डाला था इसको हम खींचेंगे तो ये हमारी नोक देखिए फिनिशिंग से निकल आएगी। सेम दूसरी तरफ भी आपको ऐसे खींचना है, ये हमारी नोक निकल आई। अब दोस्तों जब ये नोक निकल के आएगी तो हमारा ये कपड़ा जितना भी है अभी आप देख रहे हैं बैठा नहीं है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, प्रेस लगानी है, प्रेस से ही हमारा बैठेगा। तो देखिए एक तरफ हमें ऐसे रखना है और यहाँ पे हमें लगानी है दोस्तों प्रेस इस तरीके से। ये हमने प्रेस लगाई, यहाँ पे हमने हाथ रख दिया। अब इसको हम इसी तरीके से दोस्तों सेट करते हुए ये देखिए ऐसे हमें यहाँ पे प्रेस लगानी है। देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे प्रेस लगानी है और अच्छी तरीके से इसे फिनिशिंग में बिठा लेना है। तो देखिए दोस्तों प्रेस लगाने के बाद तकरीबन इसको हम एक एक पैर के मार्जिन से कटिंग कर लेंगे। इतने ही मार्जिन से हमें कॉलर चढ़ाना होगा। इसको हम ऐसे डबल में करेंगे फोल्ड और यहाँ पे लगा देंगे कट। तो ये देखिए दोस्तों हमारा कॉलर जो इस तरीके से पूरा तैयार हो चुका है, अब इसे हम चढ़ाएंगे। तो दोस्तों चढ़ाने के लिए बैक साइड से हमें ये हमें चढ़ाना होगा सीधी साइड से, ठीक है, याद रखें सीधी तरफ से हमें कॉलर को ऐसे रखना है एक बराबर। देखिए हमने ऐसे रखा, इसको हम ऐसे कर लेंगे और यहाँ पे लगाएंगे दोस्तों एक पैर का जो मार्जिन छोड़ा उसी मार्जिन से सिलाई। तो देखिए हम इसे हल्का पक्का करेंगे और बिल्कुल हाले के बराबर दोस्तों इसको रखते जाना है। कपड़े को सब ऊपर रख लें जिससे कि कॉलर लगाने में आसानी रहे। अब दोस्तों इसको ऐसे कर देना है और हाले के बराबर इसे रखते हुए दोस्तों इस तरीके से सिलाई हमें लगानी है। देखिए ऐसे जैसे मैं लगा रहा हूँ सेम इसी मार्जिन से हमें सिलाई लगानी है। और ये जो कट है आपका जो कॉलर में हमने लगाया था, ये कट हमारा इससे कमीज़ के कट से मिलके आना चाहिए, तो हमारा कॉलर बहुत आराम से दोस्तों चढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम ऐसे करके दोस्तों सिलाई लगाते हुए आएंगे।
ये देखिए इस तरीके से किसी भी तरीके की कोई झोल नहीं पड़नी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखें। और ये देखिए हमारा ये बैक में गोलाई है, थोड़ा बढ़ गया था आला। तो ये देखिए दोस्तों इस तरीके से कट हमारा कट से मिल के आएगा, ठीक है। ये देखिए कट से कट हमारा मिल चुका। इसको हम यहाँ सिलाई लगाएंगे। सेम इसी तरीके से दोस्तों हाफ वाले कॉलर को भी आप सिलाई लगा के ऐसे चढ़ा लेंगे। तो ये देखिए चढ़ाने के बाद आपको यहाँ पे जायज़ा लेना है कि कहीं पे आपका कपड़ा तो नहीं, मतलब प्लेट व्लेट तो नहीं आई। तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ दोस्तों ये हमारा कॉलर लग चुका है। अब इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे और देखिए इस साइड से तकरीबन इस साइड से हमें इसको एक बराबर ऐसे मिलाना है। ये हमने मिला लिया, इसको हम एक बराबर ऐसे रखेंगे और यहाँ लगाएंगे दोस्तों सिलाई। ये सिलाई हमें लगानी है। फिर यहाँ पे किनारे पे आने के बाद इसको ऐसे घुमाएंगे। ये धागा दोस्तों एंड में निकालना है क्योंकि अब सिलाई लगाएंगे तो धागे की मदद से हम लगाएंगे। इसको हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी। अब इसको हम ऐसे घुमाएंगे। अब दोस्तों जब इसको हम ऐसे खींचेंगे तो धागा पकड़ के खींचेंगे क्योंकि नोक है, आराम से धागा पकड़ के खींच ले। अब देखिए इसको हमें एक बराबर दोस्तों सिलाई लगाते हुए जाना है दूसरी नोक तक। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से सिलाई लगाते हुए दूसरी नोक तक आएंगे हम और फिर उसको ये देखिए दोस्तों थोड़ा सा जल्दीबाजी में हमारा यहाँ पे सिलाई का धागा हट गया। इसको आराम से वहीं पे लगा लेते हैं, ठीक है। अब इसको हम यहाँ वाले नोक को भी देखिए ढंग से अच्छी तरह बिठाएंगे, ठीक है। ये बिठा दिया हमने। यहाँ पर हम धागे को खींच के सिलाई लगाएंगे थोड़ी सी और इसको ऐसे करके फिर हम इसको ऐसे अब घुमा लेंगे। तो दोस्तों ऊपर का हिस्सा फिनिश हो गया। अब आपका हाला बचा, इसको एक बराबर ऐसे मिलाते रहें और इस पर सिलाई लगाते रहें। तो देखिए इसी तरीके से मिलाते हुए आपको सिलाई लगा देनी है। फिर आपको इसकी फाइनल लुक मैं दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों इसकी फाइनल लुक आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे जो हमारा नॉर्मल जो Gents collar की तरह हमने जो बनाया, ये थोड़ा दोस्तों हाला बड़ा हो गया था, आपको मैंने बताया था। अगर ये छोटा होता तो दोस्तों बहुत ही प्यारी इसकी गेटअप आती, ठीक है। और दूसरी चीज़ आप यहाँ देख सकते हैं, हमने बटन लगाए हैं। तो ये बटन हमने नीचे तक लगाए जहाँ तक हमारा कट था। कट के बाद हमने बटन नहीं लगाए तो ये हमारा कट हो गया। और इस तरीके से दोस्तों कुर्ते स्टाइल में हमने आपको ये बताना बताया कि किस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। तो दोस्तों आपकी वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं।